एक बढ़ फिर देखने को मिला कल्यूका श्रवन कुमार 105 वर्शे पिता को बंगी में लेकर माकात्याईनी के दर्शन कराने निकले चार बेटे बागल पुर जिले के अंत्रगर सुल्तान गंज बेएक बार फिर से देखने को मिला है कल्यूका श्रवन कुमार बताते चलें कि सुल्टान गंज के वार्ड नंबर 25 का रहने वाला बैजनात मंडल के पुत्रों के द्वारा अपने पिता को मा का त्याइनी इस्थान जो की सहर सा जिला अंतरगत पड़ता है उसका दर्शन कराने निकल पड़े हैं बताते चलें कि वैजनात मंडल का घर 25 नंबर वार्ड अंतरगा ठीका रामपुर में पड़ता है उनके पुत्र आनंदी मंडल के द्वारा बताया गया कि हमारे पिता के उम्र लगभख 105 वर्ष हो चुकी है जो कि चलने में असमर्थ हैं इसी कारण से हम सभी भाई मिलकर अप कामी में देश सेवा कर रही हैं बता दें कि बैजनात मंडल के चारों पुत्र तथा उनकी पतनी एक बहंगी रूपी कमवर बना कर कंधे पर लेकर श्रवन कुमार की तरहें अपने पिता को मा कात्याइने के दर्शन कराने के लिए चल पड़े हैं जिसमें आनंदी मंडल न की उम्र भी काफी हो गई है उन्हें अपनी कुल देवी मा कात्याइनी का दर्शन करने का मन हुआ तो हम सभी भाईयों ने सोचा उन्हें दर्शन कराया जाए और बंगी बना कर अपने कंधे पर लेकर गाउं जा रहा हूं सिता रामपूर से कहां लेके जा रहा है माई जी थान जा रहा है कौन है यह अपना पापा का उमर हो रहा है तो हम अपने तिता जी को माई तता ने खान है सारसा पड़ता है जी हाथ वहीं जाएंगे और वहीं मंदिल से फिर लोग जादा नहीं है कितने कितने भाई हैं अप लोग पांच भाई और पांचों लेकर के जा रहा है एक सर्विस में है यानि चार भाई अभी लेकर के जा रहा है उसके बागशा भी है यहीं सब क्या नाम हुआ आपका नरा नम छोटे लाल मंदल हुआ